जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। और हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं Cost Accounting, जहां हमारा चैप्टर चल रहा है UNIT COSTING और सिंगल OUTPUT। हम इस समय प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सेशन स्टार्ट हो चुका है। पिछले दो वीडियोस हमने किए हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड, और मैं जो भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आपके साथ कर रहा हूं वो एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट होने के साथ साथ हर एक क्वेश्चन में एक नई कंडीशन है। और मेरा अनुमान ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि हम लोग जो बारह क्वेश्चन करने वाले हैं UNIT COSTING से रिलेटेड, इनमें से ही कोई एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। तो आज एक और बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं। तो क्वेश्चन का पीडीएफ आपको Telegram channel Commerce with Vedshira पे मिल जाएगा और स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। पिछले वीडियोज नहीं देखें तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर के देख सकते हैं। एक बात और, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो like, comment, share and subscribe की जिम्मेदारी आपकी है, और मुझे यकीन है कि आप अपनी जिम्मेदारियों से विमुख नहीं होंगे और ये काम जरूर करेंगे। तो क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन है, from the following particulars you are required to prepare a production statement of the cost of the production and a statement showing cost of sales and the profit. Stock है, raw material, finished goods, purchase of raw material, direct wage, work expense, dividends pay, paid, office expenses, building, machinery, creditors, transfer to sinking fund for replacement of machinery, selling and distribution expenses, work in progress, work in progress, opening, closing, goodwill, return of stock, raw materials, finished goods, sale of, uh, sale of finished goods और payment of sale tax. देखो, एक बात याद रखिएगा, आप Cost Accounting में फाइनेंशियल एक्सपेंसेस को इन्वॉल्व नहीं किया जाता, ये हमेशा याद रखना। जैसे dividends received, goodwill write off, इनको हम इन्वॉल्व नहीं करेंगे, क्योंकि Cost Accounting केवल और केवल कॉस्ट ओरिएंटेड होती है, फाइनेंशियल एक्सपेंसेस को इन्वॉल्व नहीं करती। लेकिन जो पेमेंट ऑफ सेल टैक्स है, सेल टैक्स प्रोडक्शन का एक हिस्सा है, इस तो ये पेमेंट करना पड़ता है। तो इसका इफेक्ट कहाँ होता है ये जानेंगे हम लोग लास्ट में एकदम। तो एक बेहतरीन क्वेश्चन, अ, कंप्लीट फॉर्मेट के साथ हम लोग करने वाले हैं, बने रहिएगा लगभग अगले बीस मिनट हमारे साथ, अगर वीडियो, अगर क्वेश्चन को सही तरीके से आप समझना चाहते हैं तो। Statement of cost for the, ये ईयरली बना रहे हैं या मंथली, एक बार देख लेंगे हम लोग। तो ये हम लोग इसको तैयार कर रहे हैं, एक एक दो हजार ईयरली बना रहे हैं, इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस के लिए बना रहे हैं। तो for the year ended 31 दिसंबर 2010। अब इसको हम लोग तैयार करेंगे। Statement of cost बनाना है क्योंकि हमको यहाँ पर भी प्रोडक्शन की यूनिट्स नहीं पता है, और जब प्रोडक्शन की यूनिट्स नहीं पता हो तो इस कंडीशन में Statement of Cost बनाया जाता है, और अगर प्रोडक्शन की यूनिट्स पता हो तो हम लोग Cost Sheet भी बना सकते हैं। As per need, as per information, जैसा कहा जा रहा हो वैसा ही करेंगे, अपनी तरफ से नहीं, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो पार्टिकुलर्स और टोटल कॉस्ट स्टार्टिंग करेंगे, ओपनिंग स्टॉक से स्टार्टिंग होगी। Opening stock of raw material, R M का मतलब है रॉ मटेरियल, तो opening stock of raw material है चालीस हजार का। इसके साथ ऐड करेंगे purchase, purchase of raw material है दो लाख चालीस हजार। देख लेते हैं कोई कैरीज या फ्रेट ऑन परचेज ऐसा कुछ, वैसे पढ़ चुका हूं एक बार, ऐसा कुछ नहीं है तो इसको ऐड कर दिया, ये दो लाख अस्सी हजार हो गया, और इसमें से माइनस कर दिया closing stock of raw material, तो closing stock of raw material हमको बयालीस हजार फोर्टी टू थाउजेंड का दिया हुआ है, तो इसको माइनस करेंगे तो ये आठ, फिर इसके बाद में सात से चार जाएगा तो तीन, और ये दो, दो लाख अड़तीस हजार आ जाएगा cost of raw material used. R M का मतलब रॉ मटेरियल से है। Cost of raw material used हमारा आ गया है। अब इसके साथ में ऐड करेंगे डायरेक्ट एक्सपेंसेस को, तो देखो क्वेश्चन के अंदर हमको डायरेक्ट वेज एक लाख छत्तीस हजार रुपये, एक लाख छत्तीस हजार रुपये की डायरेक्ट वेज दी है। और देख लेते हैं कोई खर्च है क्या डायरेक्ट, तो और कोई डायरेक्ट एक्सपेंस हमको क्वेश्चन के अंदर नहीं दिया गया है। टोटल कर देंगे आठ छः चौदह, तीन तीन छः एक सात, दो एक तीन, तीन लाख चौहत्तर हजार रुपये की कॉस्ट हमारी कौन सी आ गई जिसका नाम है प्राइम कॉस्ट। अब इसके बाद में बात शुरू होगी फैक्ट्री ओवरहेड्स की। फैक्ट्री के जितने इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस सब यहाँ आएँगे तो ऊपर से हम लोग देखते हुए चल रहे हैं वर्क्स एक्सपेंसेस सत्तर हजार चार सौ रुपए के वर्क्स एक्सपेंसेस हैं, वो यहीं का पार्ट है। वर्क्स एक्सपेंसेस सत्तर हजार चार सौ, ओके। उसके बाद में वर्क्स एक्सपेंसेस के बाद और कोई खर्च नहीं है। एक बात लिखी हुई है, transfer to sinking fund for a replacement of machinery. देखो, sinking fund method is a method of depreciation, तो जो सिंकिंग फंड मेथड में ट्रांसफर कर रहे हैं वो डेप्रिसिएशन के लिए एक्चुअली ट्रांसफर हो रहा है, और depreciation is the part of factory overheads. तो ये लिखेंगे, transfer to sinking fund for replacement of machinery. Machinery के रिप्लेसमेंट के लिए कितना ट्रांसफर कर दिया, ट्रांसफर दस हजार रुपये ऐड कर देंगे तो जीरो जीरो चार, फिर उसके बाद में फिर ये चार, सात सात चौदह एक पंद्रह और तीन एक चार, चार लाख चौवन हजार चार सौ रुपये, four lakh fifty four thousand four hundred. और इसके साथ ऐड करेंगे वर्क इन प्रोग्रेस है ना क्वेश्चन के अंदर एक बार, हाँ है, add opening stock of work in progress W I P. Work in progress का जो ओपनिंग स्टॉक है वो दिया गया है चौंसठ हजार रुपये, sixty four zero zero four eight, छः पाँच ग्यारह का एक, चार एक पाँच, पाँच लाख अट्ठारह हजार। और माइनस करेंगे, देखो यहाँ पर आपको अभी क्वेश्चन को लिखने का तरीका केवल पता हो रहा है। Closing stock of work in progress, और वर्क इन प्रोग्रेस का क्लोजिंग स्टॉक है बहत्तर हजार रुपये, तो जीरो जीरो चार, आठ से दो जाएगा छः, ग्यारह से सात जाएगा तो चार, और ये पाँच, नहीं कुछ है, जीरो जीरो चार से जीरो गया तो चार, आठ से दो गया तो छः, ग्यारह से सात जाएगा तो चार, और यहाँ पर बचेगा चार, चार लाख छियालीस हजार चार सौ रुपये। ओके, तो ये आ गई हमारी फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री कॉस्ट। अब फैक्ट्री कॉस्ट के साथ में ऐड करते हैं ऑफिस ओवरहेड्स, ऑफिस ओवरहेड्स। तो ऑफिस ओवरहेड्स डायरेक्टली हमको दिया गया है, इसके साथ में ऑफिस एक्सपेंसेस 24,000 डायरेक्टली दिए गए हैं और कुछ ऑफिस से रिलेटेड है नहीं। तो ऑफिस ओवरहेड्स में 24,000 डायरेक्टली हमको दिया गया है। तो 0 0 4 6 4 10 4 2 6 1 7 और 4, 4,70,400 रुपये ये आ गया हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। ये 4,70,400 रुपये हो गया हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब क्वेश्चन को हमें आगे बढ़ाना है तो इधर थोड़ा बढ़ा लेते हैं इसको। क्वेश्चन के फॉर्मेट कॉलम वही रहेगा, उसमें चेंज नहीं आएगा। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब आ जाती है तो इसके बाद इसमें हम ऐड करते हैं ओपनिंग स्टॉक और closing stock, opening stock of finish goods और closing stock of finish goods. तो ऐड करेंगे opening stock of finish goods. Opening stock of finish goods question में देखो कितना दिया गया है। Opening stock of finish goods जो क्वेश्चन के अंदर दिया गया है वो है opening stock of finish goods दिया गया है क्वेश्चन के अंदर 30,000। तो 4,70,400 रुपए, 4,70,400 रुपए में अगर 30,000 और ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा पांच लाख चार सौ, पांच लाख चार सौ। Closing stock of finish goods है 32,000 रुपए। कितना? Less closing stock of finish goods ये है 32,000 रुपए। इसको माइनस कर देंगे तो ये 400 तो ऐसे ही रहेगा, 10 से 2 जाएगा तो 8, 9 से 3 जाएगा तो 6 और यहाँ पर 4, four lakh sixty eight thousand four hundred rupees ये आ जाएगा हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये क्या आ गया? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गया। Okay, cost of goods sold के बाद में हम लोग ऐड करते हैं इसके अंदर selling and distribution overheads. Selling and distribution expenses आपको डायरेक्ट दिए गए हैं 32,000 रुपए।
ऐड कर लिया तो फिर से यही हो जाएगा पांच लाख चार सौ, पांच लाख चार सौ रुपए। ये क्या हो जाएगा? कॉस्ट ऑफ सेल्स, बिक्री की लागत आ गई। अब इसके साथ में देखो एक सेल टैक्स पेमेंट किया गया, तो add payment of sale tax, ये है सोलह हजार रुपए का, ऐड कर लेंगे तो पांच लाख सोलह हजार चार सौ रुपए की वैल्यू हो जाएगी और इसको कहेंगे टोटल कॉस्ट। क्या हो गई? टोटल कॉस्ट आ गई। क्या आ गई? टोटल कॉस्ट आ गई। अब इसके साथ ऐड कर देंगे प्रॉफिट को। ऐड कहां से करेंगे पता ही नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि सेल्स कितनी है। सेल्स है पांच लाख पचास हजार रुपए की। तो सेल्स माइनस कॉस्ट बराबर प्रॉफिट होता है, सेल्स माइनस कॉस्ट बराबर प्रॉफिट, तो माइनस कर दो तैंतीस हजार छह सौ रुपए आपका प्रॉफिट आ जाएगा। देख लेता हूं एक बार कितना है, तैंतीस हजार छह सौ रुपए। कॉस्ट ऑफ सेल्स पांच लाख चार सौ रुपए, ठीक है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड चार लाख अड़सठ हजार चार सौ रुपए, ठीक है। और, अ, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन चार लाख सत्तर हजार चार सौ रुपए, ठीक। मेरे सारे आंसर राइट एकदम आ रहे हैं। देखो यहाँ पर मैंने, अ, बिल्डिंग को नहीं इन्वॉल्व किया, मशीनरी को इन्वॉल्व नहीं किया, क्रेडिटर्स को इन्वॉल्व नहीं किया, गुडविल राइट ऑफ को इन्वॉल्व नहीं किया, डिविडेंड्स रिसिप्ट को इन्वॉल्व नहीं किया, क्योंकि these are financial nature expenses और Cost Accounting में फाइनेंशियल एक्सपेंसेस को इन्वॉल्व नहीं किया जाता। ये हमेशा हमेशा और हमेशा याद रखिएगा, Cost Accounting में सिर्फ कॉस्ट ओरिएंटेड एक्सपेंसेस को ही इन्वॉल्व किया जाता है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन भी आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। तो फिर से मैं यही कहूँगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करने की जिम्मेदारी है आपकी और ये जिम्मेदारी आप पूरी करेंगे ऐसा मेरा विश्वास है। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।